हेलो एवरीवन, आज हम बात करते हैं सबसे पहले मेजर ऑफ Central Tendency के लिए। Okay, so measure of central tendency क्या होता है बेसिकली, इससे पहले हम ये जानते हैं कि Central Tendency क्या होता है। ठीक है, Central Tendency क्या है बेसिकली उसको हम पहले देखते हैं। तो जैसे हमारे पास कोई भी डेटा सेट है, ठीक है, जब हमारे पास कोई भी डेटा सेट गिवन है, अच्छा डेटा सेट मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ, डेटा डेटा हमारा डिफरेंट टाइप में हो सकता है। डेटा का मतलब आमतौर से लोग समझते हैं कि सिंपल नंबर्स को हम डेटा कहते हैं, ठीक है, बल्कि डेटा हमारा ऑडियो की फॉर्म में हो सकता है, वीडियो की फॉर्म में भी हो सकता है, और डेटा हमारा पिक्टोरियल फॉर्म में हो सकता है, पिक्चर्स की फॉर्म में हो सकता है, और न्यूमेरिक भी हो सकता है। तो डिफरेंट टाइप का डेटा हमारे पास हो सकता है। ठीक है, अब हमारे पास बहुत सारा डेटा है, ठीक है, लेकिन हमें अगर हम Central Tendency की बात करें डेटा की, अच्छा हम एक Central Tendency डिस्कस करते हैं और एक डिस्कस करते हैं हम वेरिएशन और कह सकते हैं डिस्पर्शन और डेविएशन। ठीक है, Central Tendency का मतलब ये होता है कि हम जो भी हमारे पास डेटा सेट गिवन है उसकी एक सेंट्रल वैल्यू जो डेटा को रिप्रेजेंट कर सके उसको पिक करना है। ठीक है, एक डेटा की एक ऐसी वैल्यू को फाइंड करना है जो हमारे डेटा सेट को रिप्रेजेंट कर सके, सेंटर में से वो वैल्यू आएगी। तो Central Tendency से मतलब ये है कि डेटा की सेंटर की साइड से एक वैल्यू को लेना है जो इस डेटा सेट को रिप्रेजेंट कर सके, पूरे के पूरे डेटा सेट को रिप्रेजेंट कर सके, इसकी सेंटर में से एक वैल्यू ऐसी, ठीक है, वो कहलाएगा Central Tendency. ठीक है, अब मेजर ऑफ Central Tendency का मतलब क्या है कि उस Central Tendency को मेजर करना है, मापना है उसको। ठीक है, कि मतलब वो डेटा मेजर करने से मतलब ये है कि अब वो कैसे उसको हम क्या उसकी प्रॉपर्टी को देखें कि वो हमारे डेटा को रिप्रेजेंट कर सके, हमारे डेटा के बारे में इंफॉर्मेशन हमें दे सके। तो सेंट्रल वैल्यू, एक सेंट्रल वैल्यू Central Tendency कहलाएगी जो उस डेटा के बारे में हमें कुछ इंफॉर्मेशन जो हमें चाहिए वो दे सके। ठीक है, तो Central Tendency को मैंने यहाँ लिखा है, central tendency is a descriptive summary of a data set through a single value that reflects the centre of the data distribution. जो भी डेटा डिस्ट्रीब्यूशन है हमारे पास, डेटा का डिस्ट्रीब्यूशन है गिवन, उसमें से एक वैल्यू सेंट्रल वैल्यू को पिक करना जो हमारे डेटा को रिप्रेजेंट कर सके, वो Central Tendency कहलाएगा। ठीक है, अब ये Central Tendency जो है हमारे पास, इसको मेजर करने के तीन जनरल मेथड तीन है, और भी मेथड्स होते हैं। First one is mean, second one is median and third one is mode. ठीक है, हालाँकि ये मीन, मीडियन एंड मॉड ये तीनों के तीनों भी इस बात पर डिपेंड करते हैं कि हमारे पास डेटा किस तरह का डेटा है। ठीक है, मतलब डेटा की, डेटा हमारे पास फॉर्मेट किसमें है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ मॉड की बात करूँ तो मॉड का जो यूजुअल मीनिंग तो वो ये है कि मोस्ट फ्रीक्वेंट डेटा को जो डेटा है डेटा सेट के अंदर जो मोस्ट फ्रीक्वेंट है उसको हम उसका मॉड बोलते हैं।
लेकिन मॉड हम कब यूज़ करते हैं और मीन हम कब यूज़ करते हैं और मीडियन कब यूज़ करते हैं, ये हमें देखना होगा कि मॉड किस कंडीशन में यूज़ करें और क्या सभी में एक ही चीज़ लगा दें या ऐसा नहीं है कि सभी में हम कहीं भी मॉड फाइंड कर लें और कहीं भी मीन फाइंड कर लें, ऐसा नहीं है, ठीक है। ये डेटा की कैटेगरी पर डिपेंड करता है। जैसे हमारे पास अगर कैटेगोरिकल डेटा है, अगर कैटेगरिकल डेटा है ना हमारे पास, तो वहाँ मॉड एक बेस्ट Central Tendency है उस टाइप के डेटा को मेजर करने के लिए। अभी कैटेगोरिकल डेटा कैसा होता है भाई, ये ये एक्चुअली मैं थोड़ा डीप डाउन थोड़ा इसको बताने की कोशिश कर रहा हूँ आपको कि ये इसके बारे में एक बेसिक आइडिया, मैं यहाँ क्वेश्चन नहीं सॉल्व कराऊंगा आपको Central Tendency से रिलेटेड, क्योंकि नहीं तो बहुत लेंदी हो जाएगा यहाँ पे समझाना। सबसे पहले हम समझते हैं कि हमें मॉड कहाँ फाइंड करना है, मीडियन कहाँ फाइंड करना है और मीन कहाँ फाइंड करना है। तो जैसे मैंने बताया मॉड की बात करें अगर, तो मॉड हम वहाँ फाइंड करते हैं जहाँ हमारे पास कैटेगरी होती है डेटा, कैटेगोरिकल डेटा होता है। जैसे कि मान लिया एक कैटेगरी है, उसमें हम रेस, एज ग्रुप, इस तरह की एजुकेशन लेवल, ये एक मतलब कैटेगराइज किया है पीपल्स को, पॉपुलेशन को हमने कैटेगराइज किया है according to their age, their education level और caste, they are different mod हो सकते हैं हम उसको कैटेगरी बनाने के लिए। तो ऐसी सिचुएशन में कैटेगरिकल जो डेटा होता है हम मॉड फाइंड करते हैं। अब मीडियन कब फाइंड करते हैं? मीडियन फाइंड करने के लिए हमारे पास एक दूसरी कंडीशन है कि हम वहाँ पर मीडियन फाइंड कर सकते हैं। अच्छा, ये तो आपको पता है कि, हालांकि मैं इसको आगे क्वेश्चंस में भी कराऊंगा कि मीन कैसे फाइंड करना है, मीडियन कैसे फाइंड करना है, मॉड कैसे फाइंड करना है, ये सब चीज़ें बहुत ईजी हैं। लेकिन मैं इसका बेसिक स्ट्रक्चर बताना चाहता हूँ आपको कि हम Central Tendency फाइंड क्यों करते हैं और किस तरह के डेटा के ऊपर कौन सा इसमें Central Tendency हम यूज़ करेंगे, ठीक है। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा आगे बात करते हैं। अब मेजर ऑफ Central Tendency, जैसे मैंने बताया कि मीन, मीडियन और मॉड यूजुअली हम इन तीनों को यूज करते हैं, ठीक है। अदरवाइज तो हमारे पास और भी हैं कुछ Central Tendency को मेजर करने के लिए। जनरली हम मीन, मीडियन और मॉड, ये हमारे सिलेबस में भी गिवन है यहाँ पर, ठीक है। तो मीन क्या करता है? Mean represent the sum of all value in a data set divided by the total number of values. जितनी वैल्यूज हैं हमारे पास उनको सम करके टोटल नंबर ऑफ वैल्यूज अगर डिवाइड कर दें तो हमें वो एक सेंट्रल वैल्यू मिल जाएगी जिसको हम मीन कहते हैं, जो हमारे डेटा को रिप्रेजेंट कर सकती है, उसको हम मीन कहेंगे, ठीक है। हालांकि अच्छा ये देखो, जैसे मैं बता रहा था कि कब हम मीन यूज करें, मीन हम वहाँ यूज करते हैं जब हमारे पास डेटा आप कह सकते हो कि न्यूमेरिकल टाइप के फॉर्म में होता है, ठीक है। लेकिन ये आप कह सकते हो कि क्वांटिटेटिव डेटा होता है। एक डेटा हमारे पास क्वालिटेटिव होता है, एक क्वांटिटेटिव होता है। क्वालिटेटिव का मतलब ये होता है कि जहाँ हम क्वालिटी का डेटा इकट्ठा करते हैं, मान लीजिए किसी पर्सन की क्वालिटी को हम, उसका बिहेवियर कैसा है, इस तरह की जो क्वालिटी को हम आ, हमें उसका मेजर करना है, उसका एनालिसिस करना है, तो क्वालिटी को इकट्ठा करते हैं तो वो क्वालिटेटिव डेटा कहलाता है। जहाँ क्वांटिटेटिव क्वांटिटी की बात करते हैं वहाँ वहाँ उसको हम बोलते हैं क्वांटिटेटिव डेटा। तो जहाँ हमारे पास क्वांटिटेटिव डेटा होता है वहाँ पर हम मीन फाइंड करते हैं, ठीक है बात। अब मीन तो हम चलो वहाँ फाइंड करते हैं, लेकिन इसमें भी एक प्रॉब्लम है। हमने ये तो कह दिया कि जहाँ पर क्वांटिटेटिव है वो वहाँ पर मीन फाइंड करते हैं और मीन जो है उस उसकी एक उसको रिप्रेजेंट करता है डेटा को, लेकिन इसमें भी एक प्रॉब्लम है। अगर एक वैल्यू हमारे पास बहुत बड़ी है और एक वैल्यू हमारे पास बहुत छोटी है, तो वहाँ पर जो हम मीन फाइंड करेंगे ना, एक्चुअली वो सही से डेटा को रिप्रेजेंट कर ही नहीं पाएगा, ठीक है। देखो मैं ये बताना चाहता हूँ बेसिकली कि जैसे हमारे पास मान लिया एक कुछ ऐसा है, मैं यहाँ बेसिकली एग्जाम्पल लिखना नहीं चाहता था, जैसे कि मान लिया हम ये कहते हैं कि हम मीन बताएं one two three one thousand, ठीक है, या टेन थाउजेंड, तो ये बहुत लार्ज वैल्यू ली। अब इन चारों को हम क्या करें, ऐड करके इसको फोर से डिवाइड कर दें, तो जो वैल्यू आएगी वो हम कहेंगे कि भाई ये हमारी मीन वैल्यू है, ठीक है, जो इस डेटा को रिप्रेजेंट कर रही है। लेकिन एक्चुअली वो वो वैल्यू मिल ही नहीं पाई है, क्योंकि ये ना इंडिविजुअली, अच्छा Central Tendency क्या कर रही है, तीनों की तीनों ही, मीन भी, मॉड भी और मीडियन भी, ये इंडिविजुअल जो डेटा है उसकी उसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं देती है आपको, एक सेंट्रल वैल्यू, एक एवरेज वैल्यू बता के देती है कि अच्छा भाई ये डेटा का हमारा जो डेटा है उसका बिहेवियर इस टाइप का है, या वो इस तरह का डेटा रिप्रेजेंटेशन है, उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। लेकिन individual data set, individual data points क्या है उनके बारे में ये जानकारी नहीं देता हमारे पास Central Tendency, तीनों के तीनों ही, ठीक है। तो ये मीन हमारा वहाँ फेल हो जाता है या वहाँ हमें ठीक अच्छा रिजल्ट नहीं देता जहाँ पर या तो बहुत लार्ज वैल्यू हो जाए या बहुत स्मॉल हो जाए एक वैल्यू में से, ठीक है। तो वहाँ ये सही आंसर हमारा जो मीन आएगा वो एक्चुअल हम उसे मानेंगे तो मीन ही, लेकिन वो सही इन्फॉर्मेशन डेटा की नहीं दे पाएगा हमें, ठीक है। अच्छा, डेटा का ये बड़ा यूज़ है आजकल डेटा साइंस के अंदर, तो हमें बहुत एक्यूरेट वैल्यू चाहिए होती है उस सिचुएशन में। अब मीन की, मीडियन की बात आती है, ये तो एक मैं जनरल आपको ओवरव्यू बता दिया है कि हम मीन कहाँ फाइंड करते हैं। सिंपल सा फाइंड करने का मेथड तो ये है कि sum of all value and divided by total number of value से हम उसको डिवाइड करते हैं तो मीन आ जाता है, ठीक है। और ये भी बता दिया मैंने आपको कि जहाँ क्वांटिटेटिव होती है वैल्यू वहाँ पर हम मीन फाइंड करते हैं, ठीक है। और मैंने ये भी बताया आपको कि ये वहाँ पर अच्छा रिजल्ट नहीं देगा जहाँ एक वैल्यू बहुत ज़्यादा लार्ज हो जाए और एक वैल्यू बहुत छोटी हो जाए, तो वहाँ पर भी ये ठीक रिजल्ट नहीं देता है, ठीक है, मीन। अब मीडियन की बात करते हैं कि मीडियन क्या है, middle value of the data set that is data set that is arranged in ascending order. अगर हम डेटा को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर दें, उसके बाद जो मिडिल मोस्ट वैल्यू होगी उसको हम मीडियन बोलते हैं, सॉरी उसको हम हाँ मीडियन बोलते हैं, ठीक है। अब फाइंड करने के डिफरेंट मेथड्स हैं, फॉर्मूला है, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। अभी बेसिक इसका हम वो समझ रहे हैं कि क्या है ये मीडियन। मॉड जैसे मैं बता चुका हूँ कि मोस्ट फ्रीक्वेंट डेटा को हम जो भी डेटा सेट के अंदर सबसे ज़्यादा बात अकर हो रहा है, फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा है जिसकी, उसको हम कहते हैं mode of that data. Okay, चलिए अब हम आगे चलते हैं। एक नोट है यहाँ पर मैंने लिखा कि in some cases a data set may contain multiple modes. अगर किसी डेटा के सेट के अंदर एक से ज़्यादा मोड हो सकते हैं, अगर दो मोड हो गए तो उसको बाई मॉडल डेटा बोलते हैं, तीन मोड मोड्स होते हैं उसको ट्राई मॉडल डेटा बोलते हैं, ठीक है। तो मल्टीपल मॉडल भी मोड्स हो सकते हैं किसी एक डेटा सेट के अंदर। While in some case data set may not have any mode. ये भी पॉसिबल है किसी डेटा सेट के अंदर एक भी मोड ना हो, मतलब कोई ऐसा डेटा हो ही ना जो एक से ज़्यादा बार, मतलब हम लिखते हैं one two three four five, इसका मॉड क्या है, इसका कोई मॉड ही नहीं है, सारा डेटा एक एक बार ही आ रहा है। अगर किसी डेटा की फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा होगी उसी तो मॉड बोलेंगे, तो ये भी पॉसिबल है कि किसी डेटा के सेट के अंदर कोई मॉड एग्जिस्ट ही ना करता हो, और ये भी हो सकता है कि एक से ज़्यादा मॉड हो उसके अंदर, मल्टीपल मॉड भी हो सकते हैं। ओके, ये मैं बिल्कुल आपको सिंपलेस्ट जो पॉसिबल है लैंग्वेज उसमें समझाने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पर। सेकंड नोट मैंने लिखा है यहाँ पर the selection of central tendency measure depend on the properties of the data. अच्छा, ये वही है जो मैं आपको ही बता रहा था कि हम किस Central Tendency का यूज करें, ठीक है, वो डिपेंड करता है कि जो हमारा डेटा सेट गिवन है उसकी प्रॉपर्टी के ऊपर। अब डेटा सेट के ऊपर भी हम बाद में बात करेंगे अच्छे से कि डेटा भी हमारा डिफरेंट टाइप का हो सकता है, कि वो हमारा इंडिविजुअल डेटा हो सकता है या डिस्क्रीट सीरीज में बना हो सकता है या कंटिन्यूस सीरीज में हो सकता है। अकॉर्डिंगली हम डिफरेंट डिफरेंट हमारे पास फार्मूलाज हैं उनके लिए ये Central Tendency फाइंड करने के लिए, उनको नेक्स्ट आने वाली और दूसरे लेक्चर में हम ट्राई करेंगे उसको कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। As mode is the only central tendency measure for the categorical data. Categorical data जहाँ पर होता है उसको मेजर करने के लिए सिर्फ मॉड ही हमारे पास है। मॉड ही एक Central Tendency जो हम कैटेगोरिकल डेटा को, कैटेगोरिकल डेटा का हम मेजर कर सकते हैं, सिर्फ मॉड, ठीक है, मॉड ही फाइंड कर सकते हैं वहाँ पर। तो डेटा हमारा कैसा है, डेटा सेट कैसा है, उसकी प्रॉपर्टी के ऊपर डिपेंड करता है कि हम मॉड फाइंड करें, मीन फाइंड करें या मीडियन फाइंड करें, हम क्या फाइंड करें, ठीक है बात। चलिए अब मैंने लिखा mean work best with ordinal data. ये जो ऑर्डिनल डेटा होता है उसके लिए मीन सबसे बेहतर है, और मीन सॉरी मीडियन उसके लिए सबसे बेहतर है जो ऑर्डिनल डेटा है। मीन किसके लिए सबसे बेहतर है, सबसे बेस्ट है। Mean is regarded as the best measure of central tendency for quantitative data that is not always always the case, ठीक है। जो ऑलवेज नहीं है, ये ऑलवेज वही बात मैंने यहाँ बताई क्यों ऑलवेज नहीं है, क्योंकि कभी-कभी ऐसी पॉसिबिलिटी आ सकती है कि हमारे पास वैल्यू बहुत लार्ज या बहुत स्मॉल आ जाए, तो उस सिचुएशन में ये जो डेफिनेशन यहाँ पर लिखी है ये क्या कर जाएगी, फेल कर जाएगी हमारे पास इस सिचुएशन में कि भाई एक बहुत बड़ी हमारे पास लार्ज वैल्यू आ गई है या बहुत स्मॉल वैल्यूज आ गई हैं, तो उस सिचुएशन में ये आ, काम नहीं करेगा सर से, ठीक है। एक्सट्रीमली लार्ज और एक्सट्रीमली स्मॉल वैल्यू के केस में क्वांटिटी की डेटा सेट में ये एक्चुअल मतलब जो हमारे पास मीन आएगा ना उसको बहुत एक्यूरेट मीन नहीं बोलेंगे उस सिचुएशन में, फाइंड करने का मेथड तो वही रहेगा। तो ये एक बेसिक आइडिया था इन तीनों बेसिक जो Central Tendency हमारे पास मीन, मॉड, मीडियन, इनके बारे में, और Central Tendency क्या होता है इसके बारे में, ठीक है। जैसे कि क्योंकि हमारे सिलेबस में भी सबसे पहले बेसिक Statistics ही है, इसके अलावा हमारे पास ज्योमेट्रिक मीन होता है, हार्मोनिक मीन होता है, मिड रेंज मीन होता है, ज्योमेट्रिक मीन होता है, ठीक है। ये सारे मीन्स हैं, ये भी Central Tendency में आते हैं, लेकिन जनरली हम इन तीन टाइप के Central Tendency की ही बात करते हैं, ठीक है। I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा कि मीन क्या है, मीडियन क्या है, मॉड क्या है, Central Tendency क्या है, ठीक है। Central Tendency से बस सिंपल सी बात ये है कि सेंटर के अराउंड जो डेटा है उसके, उसको मेजर करना है, उसको चेक करना है, उसकी इन्फॉर्मेशन हमें इन्फॉर्मेशन चाहिए सेंट्रल के अराउंड जो डेटा इकट्ठा हो रहा है करके, ठीक है। और डिस्पर्शन में सेंटर से दूर की बात करेंगे, जब हम डिस्पर्शन के बारे में बात करेंगे, स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करना है और डिफरेंट टाइप के डेविएशन जब फाइंड करने हैं, कितना डेविएट कर रहा है वो तब की बात करेंगे। ओके, I hope ये क्लियर हो गया होगा आपको। इसके बाद हम इससे रिलेटेड कुछ फॉर्मूलाज और क्वेश्चन को सॉल्व करने करेंगे, ठीक है बात। Okay okay guys, thank you so much.